हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Indo Pathshala में। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जितने भी फिल्म अवार्ड्स दिए गए हैं वर्ष 2022 में उन सभी को। देखो यहाँ पर Complete List तो आपको मिलेगी ही, साथ साथ में मैं लगभग जो है 20 MCQ आपको कवर कराऊंगा जहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में बनेंगे। और मेनली देखो फिल्म अवार्ड से रिलेटेड प्रश्न कहाँ से बनते हैं, बेस्ट एक्टर, बेस्ट एक्ट्रेस या फिर जो बेस्ट फिल्म होती है उनसे रिलेटेड जो प्रश्न है ज़्यादा बनते हैं एग्जाम में। तो आइए देखते हैं। और यहाँ पर देखो सारे जितने भी इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं ना फिल्म जगत से रिलेटेड, उन सबको हम कवर करेंगे। जैसे कि आईफा है, बाफ्टा है, ऑस्कर्स अवार्ड है, फिल्म फेयर है, sixty eighth national film awards है, सबको कवर किया जाएगा। चलो देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखो मैं बता देता हूँ किस तरह से हम अवार्ड्स को कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देखो है international film festival of India, इसको करेंगे। फिर है sixty eighth national film awards, फिर आईफा अवार्ड्स को करेंगे, फिर ग्रैमी अवार्ड्स जो है जो म्यूजिक के क्षेत्र में दिया जाता है, BAFTA awards, ninety fourth academy awards को करेंगे, गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स को करेंगे, sixty eighth Filmfare awards को करेंगे, सिक्सटी एट्थ करेंगे, सिक्सटी सेवेंथ नहीं, एंड नहीं नहीं सिक्सटी सेवेंथ ही है, ठीक है। Dada Saheb Phalke international film festival award जो है इसको सबसे लास्ट में करेंगे कवर। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है कि जो fifty third international film festival of India जो है उसमें बेस्ट फिल्म का अवार्ड किस फिल्म को मिला है। तो यहाँ पर बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है I have electric dreams, याद रखिएगा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। बाकी यहाँ पर मैं आपको कुछ बता दूं इस अवार्ड के बारे में। तो इस अवार्ड का जो है गठन कब किया गया था, 1952 में, एंड यह हर साल आयोजित होता है किस राज्य में हमारे भारत के, तो गोवा में आयोजित होता है, याद रखिएगा। अच्छा, इससे कंडक्ट कौन करता है, तो जो under ministry of information and broadcasting के अंतर्गत जो है इसे कंडक्ट किया जाता है। एंड इसमें साथ कौन देता है, जो स्टेट गवर्नमेंट ऑफ गोवा है ना वो। अच्छा, minister of information and broadcasting current में कौन है हमारे, वो है अनुराग ठाकुर, याद रखिएगा। एंड फिफ्टी थर्ड जो ये अवार्ड है ये कहाँ पर आयोजित हुआ, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम में, जो कि पणजी में है। 28 नवंबर 2022 को ये अवार्ड दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर देखिए पूरी लिस्ट है इस अवार्ड की। तो सबसे पहले हम बात करते हैं गोल्डन पिकॉक अवार्ड की, जिसे बेस्ट फिल्म भी आप कह सकते हैं। तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है, I have electric dreams को, ठीक है। यह एक स्पेनिश फिल्म है एंड यहाँ पे आप देख सकते हो डायरेक्टर का नाम लिखा हुआ है। बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है वाहिद मोबासेरी को, जो कि नो एंड फिल्म में इन्होंने काम किया था। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है डेनिएला मारिन को, इन्होंने किस फिल्म में काम किया था, I have electric dreams, उसके लिए। बाकी ओपनिंग फिल्म आप देख सकते हो Alma and Oscar, and closing film थी परफेक्ट नंबर। यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट अवार्ड दिए जाते हैं यहाँ पर। एक तो है Indian film personality of the year award, ये इस बार मिला है चिरंजीवी को, पीछे आपने तस्वीर में देखा होगा उन्हें। एंड एक है Satyajit Ray life time achievement award, ये मिला है कार्लोस साउरा को, याद रख लीजिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये।
इसके बाद देखो sixty eighth national film awards आ गया, पीछे तो हमने देख लिया international film festival of India ना। अब देखो sixty eighth national film awards है 2022 में दिया गया एंड यहाँ पर एडिशन ये लिखा हुआ है sixty eighth. And winner announce कब किए गए थे इसके? जुलाई 2022 में। इस्टेब्लिश कब किया गया था इस अवार्ड को? तो 1954 में इसे इस्टेब्लिश किया गया था। तो देखो यहाँ पर जो है मैं आपको ये भी बता रहा हूँ कि अवार्ड की शुरुआत कब से हुई थी, ठीक है। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि ऑस्कर अवार्ड जो है कब से दिया जा रहा है, पहली बार कब दिया गया था, इस तरह से। ये जो है किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत दिया जाता है? Information and broadcasting ministry and minister मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर देखो प्रश्न है कि जो sixty eighth national film awards था उसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? तो यहाँ पर देखो बेस्ट एक्टर का अवार्ड जो है ना दो लोगों को मिला, एक तो है अजय देवगन और दूसरे हैं सूर्या। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा option D, A and B both. Ajay Devgn को मिला है Tanhaji the unsung warrior movie के लिए एंड सूर्या की एक मूवी है सुराराई पोतरू, उसके लिए मिली है, ठीक है। ये मूवी आप देखना, काफ़ी अच्छी मूवी है ये। इसके बाद बात करते हैं बेस्ट एक्ट्रेस की, ठीक है। तो sixty eighth national film award में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है अपर्णा बाल मुरली को, जी इन्होंने काम किया है सुराराई पोतरू में, उसके लिए ही, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद है कि सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म, हिंदी फिल्म की सिर्फ बात हो रही है यहाँ पे, बेस्ट हिंदी फिल्म का अवार्ड किसे मिला था? तो वो मिला था तुलसीदास जूनियर को, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। एंड डायरेक्ट किसने किया था इस मूवी को? तो मृदुल महेंद्र ने, ये भी आप याद रख सकते हो, वैसे पूछेगा नहीं। फिर यहाँ पर कि इनमें से किस राज्य को जो है most film friendly film state घोषित किया गया है 2022 का सिक्सटी एट्थ नेशनल फिल्म अवार्ड में? तो इस राज्य का नाम है मध्य प्रदेश, ऑप्शन डी सही हो जाएगा, याद रखिएगा। बाकी है कि पहली बार जो है नेशनल फिल्म अवार्ड कब दिया गया था वो पूछा जा रहा है यहाँ पे प्रश्न में, तो पहली बार दिया गया था 1954 में, ऑप्शन बी सही होगा हमारा। तो देखो मैंने सारे आपको विनर के नाम भी बता दिए, क्वेश्चन कराया ना। एंड अब देखो यहाँ पे पूरी लिस्ट मैं दे दूंगा आपको, ठीक है। ये देखो sixty eight national film award की पूरी लिस्ट है। तो best Hindi film Tulsidas junior, best feature film जो है Soorarai Pottru, best non feature film testimony of Anna, best actor दो लोगों को मिला है सूर्या को एंड अजय देवगन को, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है अपर्णा बालमुरली को, बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है सच्चिदानंदन के आर को, जिनकी फिल्म है अय्यपनुम कोशियुम, ठीक है, ये फिल्म का नाम है इनका। बाकी ये सब याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आगे देखते हैं। आगे यहाँ पर देख सकते हो कि मोस्ट अवार्ड्स किस फिल्म को मिले वो याद रख सकते हो। सुराराई पोतरू को मिला है पाँच अवार्ड्स। बाकी मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट मैंने आपको बता ही दिया मध्य प्रदेश। बाकी जो है बेस्ट फिल्म और सोशल इशूज़ ये आप देख सकते हो यहाँ पर। मैंने वैसे लिस्ट आपको कंप्लीट दे दिया है, जो इंपॉर्टेंट है वो आपको देख लेना, ठीक है। Best actor, best actress and जो बेस्ट फिल्म है वो।
फिर आ गया यहाँ पर आईफा अवार्ड्स। आईफा का पूरा नाम होता है इंटरनेशनल इंडियन फिल्म अकेडमी, ठीक है। एंड इसे जो है आईफा बोलते हैं, ये आईफा के नाम से फेमस है ये। अवार्ड किस लिए दिया जाता है? तो excellence in cinematic achievements for Indian cinema. इस बार इसका बाईसवां एडिशन था वर्ष 2022 में। एंड कहाँ पर आयोजित हुआ ये? अबू धाबी में हुआ, ठीक है। एंड पहली बार ये अवार्ड कब दिया गया था आईफा अवार्ड? वर्ष 2000 में, ये भी आपको पता होना चाहिए। फिर यहाँ पर प्रश्न है 2022 से रिलेटेड कि 2022 आईफा अवार्ड्स में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? तो वह मिला है यहाँ पर आप देख सकते हो ऑप्शन बी विक्की कौशल को सरदार उधम मूवी के लिए, ठीक है, याद रखिएगा। एंड सरदार उधम मूवी को डायरेक्ट किसने किया है? तो सुजीत सिरकार ने, ये भी आपको पता होना चाहिए, कभी-कभी डायरेक्टर का नाम पूछ लिया जाता है। फिर यहाँ पर बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है आईफा अवार्ड्स 2022 में, वो पूछा जा रहा है, तो वह मिला है कीर्ति सेनो को, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। एंड कीर्ति सेनो की मूवी कौन सी थी? मिमी, ठीक है, मिमी मूवी में इन्होंने काम किया, उसके लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड इन्हें मिला है, ठीक है। इस मूवी को डायरेक्ट किया लक्ष्मण उतेकर ने। फिर यहाँ पर देखो Complete List है, बेस्ट पिक्चर मिला है शेर शाह को, बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है विष्णुवर्धन को शेर शाह मूवी के लिए ही। शेर शाह मूवी के डायरेक्टर कौन है? विष्णुवर्धन। बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है विक्की कौशल को सरदार उधम सिंह के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है कीर्ति सेनो को मिमी के लिए। और सबसे ज़्यादा अवार्ड्स यहाँ पर दिए गए हैं शेर शाह को, लगभग छः अवार्ड्स मिले हैं। बाकी यहाँ पर देख सकते हो बेस्ट प्लेबैक सिंगर जो मेल में है वो है जुबिन नौटियाल, फीमेल में है आशीष कौर, ठीक है, राता लंबिया के लिए इन्हें दिया गया है। आगे यहाँ पर आप देख सकते हो ये है आपका ग्रैमी अवार्ड। ग्रैमी अवार्ड की बात हो रही है यहाँ पे, ये किस में दिया जाता है? म्यूजिक इंडस्ट्री का जो है काफ़ी बड़ा अवार्ड है ये, ठीक है। यूनाइटेड स्टेट्स जो है इसे देता है, कौन सा देश देता है? United States. पहली बार कब दिया गया था ये अवार्ड? चार मई 1959 में। एंड इस बार जो है इसका सिक्सटी फोर्थ एडिशन था 2022 में। कहाँ पर आयोजित हुआ? तो लास वेगास में आयोजित हुआ था ये, ठीक है, याद रखिएगा। ग्रैमी अवार्ड का संबंध किससे है? म्यूजिक से, पता होना चाहिए। फिर यहाँ पर देखो विनर्स हैं कुछ, एक तो है रिकॉर्ड ऑफ द ईयर, फिर है song of the year, album of the year, यहाँ पे याद रखना। तो सॉन्ग ऑफ द ईयर था leave the door open, album of the year था वी आर जो कि जॉन बैटिस्टे की है, and best children's album category आप ये याद रख लेना जो फाल्गुनी शाह को मिला है, ठीक है, ये थोड़ा सा याद रखना है। आगे देखिए, आगे यहाँ पर है बाफ्टा अवार्ड्स। तो ग्रैमी अवार्ड्स मैंने आपको बताया ना, म्यूजिक इंडस्ट्री का है, वो कौन सा देश देता है? यूनाइटेड स्टेट्स। ये है फिल्म इंडस्ट्री का बाफ्टा, इसे भी कौन देता है? तो ये देता है ब्रिटिश अकेडमी फिल्म अवार्ड्स, यानी ब्रिटेन के द्वारा ये दिया जाता है, ठीक है, बाफ्टा अवार्ड पता होना चाहिए। एंड इसे जो है अवार्ड को देता कौन है? तो British Academy of Film and Television Arts जो है देता है। एंड ये जो है पहली बार कब दिया गया था? उनतीस मई 1949 को, पता होना चाहिए। आगे हम देखते हैं, यहाँ पर देखो बेस्ट फिल्म का अवार्ड पूछा जा रहा है बाफ्टा अवार्ड्स 2022 में किसे मिला है? तो वह मिला है option D the power of the dog को, याद रखिएगा। एंड इस मूवी को डायरेक्ट किसने किया है? जेन कैंपियन ने, यह न्यूजीलैंड की हैं। एंड मैं यहाँ पे वर्ष 2021 की बात करूँ तो वर्ष 2021 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला था नोमेड लैंड को। 2022 में किसे मिला है? The power of the dog को। फिर है कि यहाँ पर आउटस्टैंडिंग ब्रिटिश फिल्म का अवार्ड पूछा जा रहा है, किसे मिला है बाफ्टा अवार्ड 2022 में? तो यह मिला है बेलफास्ट को, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, बी से ब्रिटिश, बी से बेलफास्ट, याद रख सकते हो आप, ठीक है। आगे है कि बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे मिला है बाफ्टा अवार्ड्स 2022 में? तो बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है, इनका नाम है जेन कैंपियन, याद रख सकते हो, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, जिन्होंने किस मूवी को डायरेक्ट किया है? The power of the dog movie को, याद रखिएगा। ये एंड न्यूजीलैंड से हैं, पता होना चाहिए। एंड बाफ्टा के लगभग 70 वर्ष के इतिहास में यह न्यूजीलैंड की तीसरी महिला है जिन्हें जो है बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड दिया गया है, ठीक है। फिर है बाफ्टा अवार्ड 2022 में सर्वश्रेष्ठ एक्टर, बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? तो यह will Smith, सब जानते हैं इन्हें, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, याद रखिएगा। किस मूवी के लिए? किंग रिचर्ड के लिए। इसके बाद है यहाँ पर बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है बाफ्टा अवार्ड्स 2022 में? तो इनका नाम है ऑप्शन ए जोआना स्कालान, ठीक है, स्कैलन, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, आफ्टर लव मूवी के लिए। इसके बाद यहाँ पे पूरी लिस्ट है बाफ्टा अवार्ड्स 2022 की, यहाँ पर आप देख सकते हो best film the power of the dog, best actor Jane Campion, best actress का जो है मिला है जोआना स्कैलन को आफ्टर लव के लिए। बेस्ट एक्टर का बात करूँ मैं तो मिला है विल स्मिथ को किंग रिचर्ड के लिए। Outstanding British film Belfast and best film जो कि इंग्लिश लैंग्वेज में नहीं है वो मिला है ड्राइव माई कार को, जो कि जापान जापानीज लैंग्वेज में, ठीक है, याद रखिएगा। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो लंदन में ये अवार्ड की घोषणा हुई एंड ये जो है प्रेजेंट कौन करता है वो लिखा हुआ है। फिर यहाँ पर देखो ऑस्कर अवार्ड, ऑस्कर से रिलेटेड प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। इस बार जो है इसका नाइन्टी फोर्थ एडिशन था ऑस्कर अवार्ड्स का। ऐसे देखो इसका नाम है एकेडमी अवार्ड्स, ठीक है, वैसे और हम लोग जो है इसे ऑस्कर अवार्ड्स भी बोलते हैं। बात करें तो कौन सा देश देता है? यूनाइटेड स्टेट्स देता है। तो ग्रैमी अवार्ड देता है United States, Oscar awards United States, बीच में जो मैंने अभी आपको बाफ्टा कराया वो देता है ब्रिटेन। ऑस्कर अवार्ड पहली बार कब दिया गया था? 16 मई 1929 को। इसे प्रेजेंट करता है academy of motion picture arts and science, याद रख सकते हो। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हो नाइन्टी फोर्थ जो नाइन्टी फोर्थ अकेडमी अवार्ड्स था वहाँ पर विल स्मिथ ने जो स्टैंड अप कॉमेडियन थे क्रिस रॉक, उनको थप्पड़ मार दिया था। तो इस वजह से जो है काफ़ी ज़्यादा ये चर्चा में रहे थे विल स्मिथ एंड ये दोनों जो स्टैंड अप कॉमेडियन है वो।
फिर यहाँ पर देखो पूछा जा रहा है बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है ऑस्कर अवार्ड्स 2022 में, तो यह मिला है यहाँ पर ऑप्शन ए कोडा को, याद रखिएगा। अच्छा, आप कोडा का फुल फॉर्म जो है ना मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। फिर यहाँ पर देख सकते हो कोडा जो इसे है रिटेन एंड डायरेक्ट किसने किया है, सियान हेडर ने, याद रख सकते हो। एंड यहाँ पर नीचे लिखा गया है 2021 का बेस्ट फिल्म अवार्ड वो मिला था नोमैडलैंड को, 2022 का मिला किसे, कोडा को, 2021 को, 2021 में नोमैडलैंड, ठीक है। फिर है यहाँ पर बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे मिला है एकेडमी अवार्ड्स 2022 में, तो ये मिला है जेन कैंपियन को, याद रख सकते हो। आपने पीछे देखा होगा बाफ्टा में भी इन्हें जो है बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है जेन कैंपियन को ही, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा the power of the dog movie के लिए। फिर है ऑस्कर अवार्ड 2022 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड, तो ये मिला है विल स्मिथ को, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। किस मूवी के लिए, किंग रिचर्ड के लिए, एंड बाफ्टा में भी इन्हें मिला था, ठीक है। फिर है बेस्ट एक्ट्रेस, तो यह मिला है ऑप्शन ए जेसिका चस्टेन को, एंड इनकी मूवी है the eyes of Tammy Faye, इस मूवी के लिए इन्हें बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है ऑस्कर्स अवार्ड 2022 में। फिर यहाँ पर देखो Complete List है ऑस्कर अवार्ड की, या फिर आप बोल सकते हो नाइन्टी फोर्थ अकेडमी अवार्ड। तो बेस्ट फिल्म कोडा, चलो यहाँ पे फुल फॉर्म आपको दिख गया। Best actor Will Smith King Richard के लिए, best actress Jessica Chastain, best director Jane Campion, सब याद रखना है, ठीक है। ऑस्कर से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में। इसके बाद यहाँ पर आप एक याद रख सकते हो best documentary feature film Summer of Soul and best international feature film ये जो है ड्राइव माई कार, ठीक है, जो कि जैपनीज मूवी है, जो पीछे मैंने आपको बताया था ना बाफ्टा में, जो कि इंग्लिश लैंग्वेज में नहीं था, तो इसे मिला था ना ड्राइव माई कार को। यहाँ पर देखो बेस्ट इंटरनेशनल फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है, ठीक है, याद रखना। आगे देखते हैं, आगे यहाँ पर कौन सा अवार्ड है, तो ये है गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स। तो बेस्ट फिल्म यानी ड्रामा में बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है the power of the dog को। बेस्ट फिल्म में म्यूजिक, म्यूजिकल और कॉमेडी में बात करूँ तो वो मिला है वेस्ट साइड स्टोरी को। बेस्ट एक्टर जो है ड्रामा में वो बने हैं Will Smith King Richard movie के लिए। एंड बेस्ट एक्ट्रेस की मैं बात करूँ तो वो बनी है निकोल किडमैन, ठीक है। आगे यहाँ पर देख सकते हो सेवेंटी नाइन्थ एडिशन था ये, एंड इसकी शुरुआत कब हुई थी गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स की, 20 जनवरी 1944 को। एंड इस अवार्ड को भी जो है यूएसए ही देता है, याद रख लेना। इस बार इसका सेवेंटी नाइन्थ एडिशन था। तो यूएसए कौन कौन सा अवार्ड देता है, golden globe awards, Oscars, Grammy, ठीक है, ये पता होना चाहिए। आगे देखते हैं, यहाँ पर है Dada Saheb Phalke international film festival awards. पूछा जा रहा है कि 2022 में किस फिल्म ने फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड जीता है, तो यह मिला है पुष्पा द राइज. आपको इस मूवी का डायलॉग पता ही होगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। आगे देखो, यहाँ तो क्या था, फिल्म ऑफ द ईयर था ना, यहाँ पर देखो क्या पूछा जा रहा है, बेस्ट फिल्म, सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार किसे मिला है यहाँ पर, तो मिला है शेर शाह को, याद रख लेना, ऑप्शन ए सही हो जाएगा।
फिर यहाँ पर देखो Complete List है, तो film of the year award Pushpa the Rise, best film award Shershaah को, बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है रणवीर सिंह को, 83 जो इनकी मूवी है उसके लिए, जो कपिल देव के ऊपर बनाई गई है। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है कीर्ति सेनो को, किसके लिए? मिमी के लिए, ठीक है। बेस्ट वेब सीरीज के अवार्ड की मैं बात करूँ तो मिला है कैंडी को। तो ये सब आप याद रख सकते हो, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे यहाँ पर है एक sixty seventh film fair awards. तो यहाँ पर मैं बात करूँ तो क्रिटिक्स बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला है सरदार उधम को, बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है शेरशाह को, बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है रणवीर सिंह को, किसके लिए? 83 मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है कीर्ति सेनो को मिमी के लिए। और यहाँ पर आप देख सकते हो बाकी critics, critics best actor award Vicky Kaushal, critics best actress award Vidya, Vidya Balan Sherni के लिए, ठीक है। सबसे ज़्यादा अवार्ड्स किसे मिले हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मोस्ट नॉमिनेशन याद रखो, ठीक है, वो मिला है शेरशाह को। टोटल यहाँ पे 19 इसका जो है नॉमिनेशन था, पता होना चाहिए। एंड सबसे ज़्यादा अवार्ड्स की मैं बात करूँ तो यहाँ पे बेस्ट नहीं होगा, मोस्ट होगा, वो मिला है सरदार उधम को, 9 अवार्ड्स टोटल मिले हैं। लाइफ टाइम अवार्ड आप ये याद रख सकते हो, ये मिला है सुभाष घाई को, ठीक है। बाकी देखो बहुत सारे नाम हो गए, आपको याद होगा कि नहीं, लेकिन एक बार देख लेना sixty eight film fair awards और ऑस्कर्स ये सब है ना, वो देख लेना, ठीक है। और फर्स्ट टाइम ये अवार्ड दिया गया था 1954 में, फिल्म फेयर अवार्ड्स की मैं बात कर रहा हूँ। 2022 में सिक्सटी सेवेंथ एडिशन था इसका। फिर आपके लिए एक प्रश्न आ गया कि जो फिफ्टी सेकेंड दादा साहेब फाल्के अवार्ड है ना, वो किसे दिया गया वो आप बताइए। आपके ऑप्शंस हैं अमिताभ बच्चन, रजनीकांत, आशा पारेख, परेश रावल। तो इसका आंसर आप जो है दे दोगे, मुझे पता है आपको नाम याद ही होगा। बाकी आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए क्या करेंगे, जाकर टेलीग्राम पे सर्च करिए Indo Pathshala, उसे ज्वाइन कर लीजिए। एंड वहाँ पर जो है आपको बिल्कुल फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड कराया जाएगा। एंड बाकी वीडियोस को आप हमारे चैनल पे देख सकते हो। हिस्ट्री के देखो इंपॉर्टेंट इवेंट्स कराए गए हैं, काफ़ी अच्छी वीडियो थी ये। एंड अभी आपका जो एग्जाम आने वाला है उससे रिलेटेड सभी वीडियो जो है हम कंटिन्यू अपलोड करेंगे। तो सभी वीडियोज़ को देखिए एंड वीडियोज़ को लाइक करिए, शेयर करिए। So thank you for watching video, thank you so much.